हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कंपनी के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं जो आज के दिन क्वार्टर फोर का रिजल्ट इस कंपनी ने दिया है, प्लस यहां पर से डिविडेंड दिया है, प्लस इस कंपनी ने बोनस का अनाउंसमेंट कर दिया है। तो ये तीनों की तीनों खबरें यहाँ पर एक साथ देखने को मिल रही है। कंपनी कौन सी है वो आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। क्या इस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए वो बताऊँगा, क्या ये कंपनी फ्यूचर एक्सपेक्ट क्या देखने को मिल जाता है और आप लोगों को इस कंपनी के अंदर long term, short term, medium term के लिए पर्सपेक्टिव क्या रखना चाहिए, कंपनी की रिकॉर्ड डेट और बोनस मतलब रिकॉर्ड डेट और एक्स डेट क्या रहने वाली है बोनस की वो भी बताऊंगा। तो ये फुल पैकेज वीडियो रहने वाला है इस कंपनी के ऊपर। कंपनी कौन सी है उसके बारे उसके बारे में जानने से पहले सबसे पहले हम क्वार्टर फोर के रिजल्ट देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर से आ, इसका जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट हम देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे डिविडेंड देखेंगे, उसके बाद बोनस देखेंगे, ठीक है। क्योंकि बोनस मैं क्यों लास्ट में दिखा रहा हूँ उसकी एक वजह है, वो जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये वीडियो अंदर देखते रहना, कंपनी का परफॉर्मेंस इस क्वार्टर के अंदर कैसे देखने को मिल रहा है, जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि इस कंपनी के अंदर आप लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं, उससे आप लोगों को पता चल जाएगा। अभी हम बात कर लेते हैं रिजल्ट के बारे में। रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को इस कंपनी का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। ये सारी की सारी जो अमाउंट्स हैं वो लैक्स में है, तो इसको हम करोड़्स में कन्वर्ट करके हम बताने वाले हैं। और उसके साथ साथ आप लोगों को ये जो स्टैंड कंसोलिडेटेड रिजल्ट देखने को मिलेगा वो यहाँ पर क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले कंपनी का इनकम फ्रॉम ऑपरेशन और अदर इनकम मिलाकर कंपनी की टोटल इनकम बन जाती है इस क्वार्टर के अंदर। आप लोग देख सकते हो टू डिजिट टू डिजिट को हम निकाल देंगे तो आप लोगों को करोड़ में सारी की सारी अमाउंट देखने को मिल जाएगी। जो आप लोग देखोगे तो 216 करोड़ रुपीस का यहाँ पर कंपनी ने इनकम करके दिखाया है। जो यहाँ पर आप लोग देखोगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर और पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर हम बात करें तो भी, मतलब 2020 मार्च क्वार्टर को 2021 मार्च क्वार्टर से कंपेयर करें तो भी इसका जो रिजल्ट है डबल होते हुए देखने को मिल रहा है। पिछले साल यहाँ पर से सेम क्वार्टर के अंदर only nine hundred one one hundred nine crore rupees का कंपनी ने इनकम करके दिखाया था, वो यहाँ पर से डबल होते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये भी एक अच्छी बात है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी का आ, जो इनकम है वो कैसा रहा है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी का इनकम की बात करें तो सिक्स हंड्रेड सिक्स करोड़ रुपीज़ का इस कंपनी का इनकम रहा है इस क्वार्टर इस ईयर के अंदर। जो पिछले साल के अंदर आप लोग देखोगे तो five hundred seventy twenty seven crore rupees का था। तो आप लोग ये भी चीज़ याद रखनी है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी के एक्सपेंस के बारे में। कंपनी का एक्सपेंस आप लोगों को majority expense cost of revenue from operation देखने को मिल जाता है और दूसरा मेजोरिटी एक्सपेंस यहाँ पर आ, जो एम्प्लॉयज़ की फ़ीस है उसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो ये दोनों एक्सपेंस आप लोगों को ध्यान में रखना है और अदर एक्सपेंस को मिलाकर टोटल एक्सपेंस इस कंपनी का इस क्वार्टर का देखने को मिल जाता है नाइनटीन sorry one ninety nine crore rupees का इस कंपनी का एक्सपेंस देखने को मिल जाता है इस क्वार्टर का, मतलब one one ninety nine crore rupees का। जो पिछले क्वार्टर के अंदर हम बात करें एक्सपेंस की तो यहाँ पर से six one sixty two crore rupees का था। तो यहाँ पर साफ साफ यहाँ पर से तीस करोड़ रुपीज़ के तीस करोड़ अड़तीस करोड़ रुपीज़ का बढ़ोतरी देखने को मिल रही है एक्सपेंस के अंदर। तो जो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। ईयर ऑन ईयर बेस पर एक्सपेंस भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर से पहले 500 करोड़ रुपीस का एक्सपेंस देखने को मिल रहा था और अभी की बात करें तो यहाँ पर से 500 करोड़ से डायरेक्टली यहाँ पर 562 करोड़, डायरेक्टली 62 करोड़ रुपीस का एक्सपेंस बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये भी आप लोगों को चीज़ ध्यान में रखनी है। कंपनी का यहाँ पर से ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, वो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। अभी बात कर लेते हैं कंपनी की net profit for periodic year. तो net profit for periodic year आप लोगों को देखने को मिल जाता है nine point eight nine point eight five crore rupees का इस कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट देखने को मिल जाता है। मतलब nine point eight five crore rupees इस कंपनी ने कमाए हैं इस क्वार्टर के अंदर। और पिछले साल के सेम, मतलब पिछले क्वार्टर की बात करें तो ये तो eleven point six six, eleven point six six crore rupees का कंपनी ने यहाँ पर से नेट प्रॉफिट करा, करा है। तो ये भी आप लोगों को चीज़ ध्यान में रखनी है। और उससे पिछले क्वार्टर के अंदर हम पिछले साल 2020 की बात करें, 2020 मार्च क्वार्टर की, तो यहाँ पर three point seven four crore rupees का कंपनी ने यहाँ पर से इनकम का नेट प्रॉफिट करके दिखाया था। तो यहाँ पर कंपनी का जो रिजल्ट है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देख लेते हैं अभी। तो यहाँ पर हम देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी यहाँ पर कंपनी का जो रिजल्ट है nine twenty nine point eight nine crore rupees का कंपनी का इस क्वार्टर के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी इसका रिजल्ट है वो अच्छा देखने को मिल रहा है। टोटल कंप्रेहेंसिव इनकम के बारे में बात कर लेते हैं तो ऑलमोस्ट यहाँ पर आप लोग देखोगे टोटल कंप्रेहेंसिव इनकम तो ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिल रही है, जो यहाँ पर से आप लोग देखोगे ऊपर थी वही सारी की सारी इनकम आप लोगों को देखने को मिल जाती है। तो ये भी चीज़ आप लोगों को याद रखनी है, टोटल कंप्रेहेंसिव इनकम आप लोगों को यहाँ पर रखनी है, देखो देख सकते हो, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का यहाँ पर ईपीएस के बारे, बारे में। Earning per share seven point two four rupees का अभी चल रहा है, जो पिछले क्वार्टर के अंदर eight point seven two rupees का था और उससे पिछले क्वार्टर के अंदर two point eight two rupees का था। तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर रिजल्ट का में अच्छा खासा इंप्रूवमेंट आया है, भले ही क्वार्टर एंड क्वार्टर थोड़ा बहुत डाउनफॉल देखने को मिला है। तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर अभी इसका जो रिजल्ट है ईपीएस है वो two point twenty two point twenty two point fifteen rupees per share का यहाँ पर से देखने को मिल जाता है इसका ईपीएस। तो यहाँ पर से सबसे ज़्यादा इस कंपनी का जो रेवेन्यू की बात करें तो सबसे ज़्यादा सेगमेंट रेवेन्यू की बात करें तो इनका जो स्टील स्ट्रक्चर, मतलब ये कंपनी क्या करती है, जो टावर्स होते हैं उसके साथ साथ जो बड़े बड़े जो मतलब आप लोग इलेक्ट्रॉनिक टावर देखते होंगे, टेलीकम्युनिकेशन टावर देखते होंगे, तो वो टावर बनाने वाली ये कंपनी है। तो आप लोग स्टील स्ट्रक्चर की बात करें तो इनका सबसे ज़्यादा रेवेन्यू वहाँ पर से आता है जो टावर्स बनाती है ये कंपनी, और स्टील स्ट्रक्चर में इनका जो बिजनेस है वहाँ पर से अच्छा खासा रेवेन्यू आ जाता है। अभी आप लोगों को मैंने सारी की सारी चीज़ें बता दी है, कंपनी का नाम बता देता हूँ। कंपनी का नाम आप लोग देख सकते हो, आ, Salasar technology technology sorry Salasar techno engineering, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का यहाँ पर डिविडेंड कितना रुपीज़ का देखने को मिल जाता है। तो देखो यहाँ पर से सबसे पहले कंपनी के ने यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर रिजल्ट यहाँ पर अनाउंस कर दिया, standalone and consolidated. Second point यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाता है, जो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो इस कंपनी ने डिविडेंड तो दिया है, उससे पहले आप लोग देखोगे वन जेम वन का बोनस इशू किया है। मतलब जिन लोगों के पास एक शेयर होगा उसको यहाँ पर से एक और शेयर मिलेगा, मतलब एक के बदले एक शेयर फ्री में, ठीक है। और आप लोगों के पास दो शेयर है तो आप लोगों के जो शेयर है वो चार हो जाएंगे, आप लोगों के पास चार शेयर है तो आप लोगों के जो चार है वो आठ हो जाएंगे, तीन है तो छः हो जाएंगे, तो मतलब डबल शेयर होने वाले हैं आप लोगों के जो शेयर है। और यहाँ पर से जो ये जो शेयर है यहाँ पर क्या बताया गया है, वन जम वन रेशियो वाला जो ये बोनस है to the equity share holder of the company subjected to approval of share holder and after bonus issue paid up share capital. तो यहाँ पर से क्या बताया गया है, तो यहाँ पर कंपनी का यहाँ पर जो ये बोनस इशू किया है वो अभी शेयर होल्डर्स जो मेजोरिटी शेयर होल्डर्स है उन लोगों ने यहाँ पर अप्रूवल के लिए भेजा है, और ये अप्रूवल मिलने के बाद आप लोगों को इसका जो यहाँ पर बोनस वन जब वन बोनस है ना वो पे कर दिया जाएगा। अभी आप लोग बोलोगे कि इसकी रिकॉर्ड डेट एक्स डेट क्या रहने वाली है, तो उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर नीचे की तरफ चलते हैं, उससे पहले डिविडेंड दिखा देता हूँ। कंपनी ने यहाँ पर डिविडेंड भी दिया है, जो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो ये, ये इसका लोगो है, ठीक है। और ये डिविडेंड है, आप लोग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया है वन रुपीज़ पर शेयर का। तो वो यहाँ पर से एनुअल जनरल मीटिंग होगी, एनुअल जनरल मीटिंग उसके तीस दिन के बाद, उसके तीस दिन के अंदर अंदर आप लोगों को जो फाइनल डिविडेंड है वो पे कर दिया जाएगा, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी के यहाँ पर आप लोग देखोगे सबसे पहले यहाँ पर ये जो पूरे पूरे टेबल में यहाँ पर बताया गया है इक्विटी शेयर, यहाँ पर टाइप ऑफ सिक्योरिटीज़, तो इक्विटी शेयर्स, उसके बाद बोनस से इशू किया गया है सब्जेक्ट की बात करें तो, और उसके साथ साथ यहाँ पर से कंपनी का टोटल नंबर ऑफ सिक्योरिटी आप लोग देखोगे तो इतनी है, और यहाँ पर बोनस मिलने के बाद इतनी हो जाएगी, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को चीज़ याद रखनी है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी ने बोनस कितना दिया है, एक के बदले एक शेयर, मतलब वन जम वन रेशियो का बोनस दिया है। और रिकॉर्ड डेट की बात करें तो यहाँ पर क्या बताया गया है, the record date will be announced in due to course. तो मैं मतलब ये क्या बताया गया है कि यहाँ पर जो रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक नहीं आई है, अभी तक नहीं आई है, पर यहाँ पर से ये इसको अच्छी तरीके से अप्रूवल मिल जाता है, शेयर होल्डर्स मेजोरिटी जो शेयर होल्डर्स है उन लोगों से अप्रूवल मिल जाता है, तो ये जो डेट है रिकॉर्ड डेट है वो अनाउंस हो जाएगी, ठीक है। तो वो आप लोगों को चिंता करने की बात नहीं है, अभी तक रिकॉर्ड डेट नहीं आई है, एक्स डेट नहीं आई है।
एक्स डेट आती है तो आप लोगों को मैं ज़रूर से बता दूंगा, ठीक है। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखना। अभी आप लोगों को बोल देता हूँ कब तक आ जाएगी इसकी रिकॉर्ड डेट है, एक्स डेट है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, estimated by with by which with such bonus share will be credited and dispatch. तो यहाँ पर इन्होंने क्या बोला है कि within sixty day from the date of board approval by July thirty one, मतलब आप लोग देख सकते हो आज के दिन इस कंपनी ने यहाँ पर डेट अप्रूवल के लिए डेट मतलब आज के दिन अप्रूवल मिल चुका है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा। तो यहाँ पर देखो जुलाई thirty first thirty first July twenty twenty one को यहाँ पर से इसका जो डिविडेंड है या ये आप लोग बोल सकते हो BONUS है, वो यहाँ पर से क्रेडिट कर दिया जाएगा। अभी आप लोग बोलोगे कि यार रिकॉर्ड डेट आई नहीं है और इसका यहाँ पर से BONUS क्रेडिट होने की बात कर रही है, तो यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ बता देता हूँ, कभी कभी कंपनी ऐसी भी करती है कि यहाँ पर से पहले डिस्पैच अमाउंट मतलब डिस्पैच की जो डेट है वो यहाँ पर से बता देती है और रिकॉर्ड डेट आप लोगों को बाद में बताती है। तो ये चीज़ याद रखना, रिकॉर्ड डेट आएगी तो आप लोगों को ज़रूर से आप लोगों को बता दूंगा। अभी तक रिकॉर्ड डेट यहाँ पर नहीं आई है। क्या आप अभी आप लोगों को सवाल होगा कि कब तक आप लोग इस शेयर को खरीदोगे तो आप लोगों को फ़ायदा होगा। तो मतलब आप लोग बोल सकते हो कि जब तक रिकॉर्ड डेट नहीं आती है, रिकॉर्ड डेट का अनाउंसमेंट हो जाता है, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को उससे दो दिन पहले आप लोग शेयर को खरीदोगे तब तक आप लोग इस शेयर का BONUS के फ़ायदा ले सकते हो, ठीक है। मतलब आप लोगों को सिंपल सी चीज़ बता देता हूँ, जब तक आप लोग रिकॉर्ड डेट नहीं आती तब तक आप लोग इस शेयर को ख़रीदते हो तो आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप लोगों को BONUS मिल जाएगा। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का, मतलब एक दो दिन में आप लोग इस शेयर को खरीद लेते हो तो आप लोगों को BONUS मिल जाएगा। इसके ऊपर एक फंडामेंटल वीडियो चाहिए कि नहीं वो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना कि आप लोगों को इसके ऊपर फंडामेंटल वीडियो चाहिए कि नहीं। उसके एकदम फंडामेंटल्स और टेक्निकल जो सपोर्ट और वो सारी चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे, तो वो चाहिए कि नहीं वो मेरे को बताओ कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट न्यूज़ में। कोई भी दिक्कत हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। Good bye.